थाना सिकंदरा क्षेत्र में वर्चस्व को लेकर छात्रों के दो गुटों के बीच चले आ रहे झगड़े में फायरिंग हो गई। दोनों तरफ से हुई फायरिंग में एक लड़की घायल हो गई है, उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है।
थाना सिकंदरा शास्त्रीपुरम काली मंदिर के पास छात्रों के दो गुटों के बीच फायरिंग हो गई। दोनों तरफ से चली गोली से आसपास के क्षेत्र में दहशत का माहौल पैदा हो गया। सीओ हरिपर्वत मयंक तिवारी फोर्स के साथ मौके पर पहुँच गए। सीओ का कहना है कि पुराने विवाद के चलते छात्रों में फायरिंग हुई है।
देखिए हमें घटना की जैसे ही सूचना प्राप्त हुई, तुरंत वहाँ पे चौकी इंचार्ज थाना फोर्स और मैं स्वयं वहाँ पे मौजूद था। तो ये काली माता मंदिर के पास की बात है। तो यहाँ पे जैसा हमने पाया तो दो ग्रुपों के बीच में फायरिंग हुई थी। एक ग्रुप था सामर्थ का, दूसरा था केडी पंडित का। इनमें तकरीबन चार चार पाँच पाँच लोग दोनों साइड में थे और ये दो अभियुक्त हमें पकड़े भी पकड़े भी मिले हैं, जिनसे पूछताछ जारी है। तो जैसा उनसे पूछने पे पता चला है तो ये आपस में कुछ मनमुटाव था, आपस में कुछ वर्चस्व की बात थी, तो उस पर फायरिंग हुई है। ये सब कॉलेज गोइंग और स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, इनसे बाकी पूछताछ जारी है। बाकी जो अभियुक्त हैं जल्दी ही हमारे गिरफ्त में होंगे।
सीओ हरिपर्वत मयंक तिवारी का कहना है कि सिकंदरा क्षेत्र के रहने वाले केडी पंडित और सामर्थ्य स्टूडेंट हैं। दोनों छात्र गुटों के बीच वर्चस्व को लेकर विवाद चला रहा है। मामूली विवाद होने के बाद दोनों तरफ से फायरिंग हो गई, जिससे दुकान पर खड़ी लड़की के कंधे में गोली लग गई। गोली से घायल लड़की का अस्पताल में इलाज चल रहा है।
और इसमें एक लड़की थी, उसको इन इन्हीं दोनों के बीच में जब फायरिंग हुई तो गोली लगी है कंधे पे लेफ्ट साइड पे, लेकिन कुछ उसमें हताहत या चिंता की बात नहीं है, वो खतरे से बाहर है। और उसका अभी जो है दो लोग से पूछताछ जारी है, वो जैसे ही हमें बाकियों के नाम बताते हैं हम आपको इन्फॉर्मेशन देंगे।
फायरिंग होने पर सीओ मयंक तिवारी के साथ पहुँची सिकंदरा पुलिस ने जाँच पड़ताल की। इसमें छात्रों के नाम प्रकाश में आ गए। पुलिस ने दो छात्रों को हिरासत में लिया है। इस प्रकरण में शामिल अन्य छात्रों की तलाश की जा रही है। सी न्यूज के लिए उमेश।